Welcome to my channel, it's me Shruti Mishra. So guys, आज का रिव्यू होने वाला है एक मेकअप प्रोडक्ट के बारे में। गाइस, ये मेकअप प्रोडक्ट काफ़ी पहले लॉन्च हुआ है और मैं इसका रिव्यू बहुत लेट शेयर कर रही हूँ और लोगों ने रिक्वेस्ट करी थी तो मैंने सोचा कि इस प्रोडक्ट का रिव्यू आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ विद डेमो। ये है हमारा लैक्मे एब्सोल्यूट का ब्लर परफेक्ट makeup primer. तो गाइज़, एक प्राइमर है जो कि मेकअप के नीचे लगाया जाता है, मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग और एक अच्छा बेस देने के लिए। शायद आप इस पॉइंट से क्लियर हो गए होंगे कि ये एक कैनवस बनाता है मेकअप के लिए ताकि आपका मेकअप जो है ईजिली ग्लाइड करे और परफेक्ट लगे। ये इसका सबसे स्मॉलेस्ट साइज़ है। इन्होंने अभी अपने टेस्टर साइज़ भी लॉन्च किए हैं, तो ये इसका मैंने स्मॉलेस्ट साइज़ परचेज़ किया है ताकि मैं इसको यूज़ करूं और अगर मुझे पसंद है तो मैं इसका बड़ा ट्राई करूं। तो गाइज़, आज हम बात करेंगे इस प्रोडक्ट के बारे में डिटेल में, किस स्किन टाइप पे ये वर्क करेगा, ये सब कुछ मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी। तो वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद है उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सो गाइस, चलिए स्टार्ट करते हैं मेरा। सो गाइज़, ये है हमारा लैक्मे एब्सोल्यूट का ब्लर परफेक्ट makeup primer. अगर प्राइस की बात करें गाइज़ तो ये आता है 10 ग्राम की पैकेजिंग, 299 रुपीज़ की शेल्फ लाइफ मिलती है 3 इयर्स की। बात करूँ पैकेजिंग के बारे में तो आता है इस तरीके के कार्डबोर्ड बॉक्स में। बॉक्स में प्रोडक्ट की पूरी डिटेल अच्छे से मेंशन की गई है। बैक में प्रोडक्ट की अंदर आपको मिल जाएगा इस तरीके का छोटा सा ट्यूब। ये इसका जस्ट बड़ा वाला जो ट्यूब आता है उसका एकदम एग्जैक्ट कॉपी है, बस ये साइज़ है। प्रोडक्ट क्वांटिटी बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन इतना है कि आप इसको 2 मंथ तो आराम से यूज़ कर सकते हैं। अगर बात करें कंसिस्टेंसी की तो गाइस प्राइमर दो तरीके के आते हैं, एक जेल बेस, एक क्रीम बेस, और ये थोड़ा सा क्रीम मूस टाइप का बेस फॉर्मूला है जो कि स्किन में बहुत जल्दी ग्लाइड कर जाता है। और आप देख सकते हैं इसमें थोड़ा सा पिंक टिंट है जो कि स्किन को ब्राइटन कर देता है। आप देख सकते हो ये पाउडरी फिनिश देता है, जो कि जेल बेस फॉर्मूले होते हैं वो स्किन को बिल्कुल ट्रांसपेरेंट फिनिश देते हैं, लेकिन इसमें थोड़ा सा पाउडरी वाइट टिंट है और ये एकदम एक स्मूथ सिलिकॉन फिनिश देता है। ये स्किन को थोड़ा सा ब्राइटन टच देता है, मतलब कि एक स्किन को थोड़ा सा एक टोन या कह सकते हैं हल्का सा ये लाइट कर देता है। अगर अब बात करूँ मैं इसके इंग्रेडिएंट के बारे में गाइस, तो इसमें इंग्रेडिएंट लिस्ट काफ़ी अच्छे से मेंशन की गई, इवन बहुत बड़ी इंग्रेडिएंट लिस्ट है। मैं इंग्रेडिएंट का स्नैप स्क्रीन में दे दूँगी, आप पॉज करके चेक कर सकते हो। बाकी कुछ इंग्रेडिएंट मैं रीड कर देती हूँ, जैसे कि इसमें डाइमिथिकोन है, क्रॉस पॉलीमर है, जिंक ऑक्साइड है, पैराबेन इसमें पड़ा हुआ है, मिथाइल पैराबेन भी इसमें पड़ा हुआ है, एंड बेंजाइल अल्कोहल है, बेनोजेट है। गाइज, ये कोई हर्बल इंग्रेडिएंट से बना प्रोडक्ट नहीं, इसमें केमिकल है, जो कि प्राइमर वैसे भी कोई हर्बल इंग्रेडिएंट से बना प्रोडक्ट नहीं होता है, ये केमिकल बेस्ड प्रोडक्ट होता है। इसी वजह से प्राइमर बहुत रेयर यूज़ करना चाहिए जब आपको बहुत ही ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग मेकअप चाहिए हो। बाकी इसमें पैराबेन मिक्स है और मिथाइल पैराबेन भी इसमें पड़ा हुआ है। तो इसके क्लेम के बारे में तो गाइज ये कहता है एक कैनवस बनाता है मेकअप के लिए, जो कि स्किन की इम्परफेक्शन को हाइड करता है, ब्लर कर देता है पोर्स को, स्किन के डार्क स्पॉट्स को और अनइवन स्किन को थोड़ा सा मतलब कि थोड़ा सा ब्लर कर देता है, जिसकी वजह से जब आप फाउंडेशन लगाते हैं तो थोड़ा सा आपको पहले से ही कवरेज मिल चुका होता है और मेकअप लगाना इसमें थोड़ा ईजी हो जाता है, क्योंकि ये एक ऐसा सॉफ्ट सा फिनिश देता है जिसमें आपका मेकअप ईजिली ब्लेंड और ग्लाइड हो जाए। तो गाइस ये इस तरीके का आपके मेकअप को टच देता है। बाकी ये मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग बनाता है क्योंकि ये थोड़ा सा जो ऑयल को कंट्रोल करता है ताकि आपका मेकअप जो है वो थोड़ा लॉन्ग लास्टिंग हो जाए। इस तरीके से ये वर्क करता है। अब गाइस इसको यूज़ करने का तरीका दिखाती हूँ, मैं दिखाती हूँ कि ये कैसे वर्क करता है। मैं आपको बिफोर एंड आफ्टर रिजल्ट दिखाऊंगी तो आपको ज़्यादा बेटर पता चलेगा। गाइज मैं इसको थोड़ा सा डॉट करके अपने फेस और नेक पे लगा ले रही हूँ बिफोर मेकअप, और मैंने इससे पहले अपना फेस अच्छे से क्लीन कर लिया। कोई भी मेकअप स्टार्ट करने से पहले फेस को अच्छे से क्लीन कर लीजिए, तभी आपका मेकअप अच्छे से ग्लाइड होगा। आप चाहो अगर आपकी ड्राई स्किन है तो आप मॉइस्चराइज़र लगा सकते हो, उसके बाद प्राइमर लगाओ। मुझे मॉइस्चराइज़र की इतनी ज़रूरत नहीं है इस समय क्योंकि बहुत ज़्यादा पसीना आता है, गर्मी है, तो मैं इसको डायरेक्ट अप्लाई कर रही हूँ डॉट करके एंड ये ईजिली ग्लाइड हो जाता है। आफ्टर 5 मिनट आप इसके बाद कोई भी फाउंडेशन अप्लाई करें, वरना ये थोड़ा सा स्किन से ग्लाइड होने लगेगा। आपको इसको सेट होने को थोड़ी देर देना टाइम पड़ेगा, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा इसको सेट होने के लिए। एंड गाइस आप बिफोर एंड आफ्टर रिजल्ट देख सकते हैं, ये इंस्टेंट फेस को ब्राइटन कर इम्परफेक्शन को ब्लर कर देता है, जो कि इसका काम है ब्लर करना, तो ये ब्लर कर देता है। आपकी स्किन को थोड़ा सा ब्राइटन टच देता है। अगर थकी हुई टायर्ड स्किन है तो ये स्किन को एक अच्छा कैनवस दे देता है, स्मूथ फिनिश देता है। इस तरीके से वर्क करता है गाइज। और इसके बाद जब आप फाउंडेशन लगाएंगे तो आपको फाउंडेशन और ज़्यादा ब्राइटन लगेगा और जो थोड़ी सी इम्परफेक्शन है वो पहले से ही हाइड हो गई होंगी, तो आपका जो मीडियम कवरेज फाउंडेशन है वो थोड़ा सा आपको और ज़्यादा हैवी कवरेज देता हुआ नज़र आएगा। ये इस तरीके से वर्क करता है। बाकी गाइस ये मेकअप को थोड़ा लॉन्ग लास्टिंग बनाता है। जैसे कि मेरा मेकअप अगर 3 to 4 hours टिकता है, इसको लगाने के बाद 5 to 6 even 7 hours के लिए टिक जाता है, क्योंकि ये बहुत अच्छे से मेकअप को पकड़ के रखता है। मुझे ये फॉर्मूला बहुत पसंद आया। मैं वैसे तो जेल बेस्ड प्राइमर पसंद करती हूँ, लेकिन मुझे ये फॉर्मूला बहुत अच्छा लगा। ये मेकअप को बहुत अच्छे से ग्लाइड होने देता है और थोड़ा सा फेस को ब्राइटन कर देता है, जो मुझे इसकी खास बात लगी। अगर आपको इसके पैराबेन से प्रॉब्लम नहीं तो आप डेफिनेटली इस प्राइमर को ट्राई कर सकते हो। इवन अगर आप मेकअप नहीं कर रही हो तो इसको सिंपली लगा सकते हो, तो आपको ये इवन हल्का सा ब्राइटन लुक देगा। बाकी आप इसको थोड़ा सा कॉम्पैक्ट से सेट कर दो एंड आपको फाउंडेशन लगाने की इवन ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी अगर आपके फेस में बहुत ज़्यादा इम्परफेक्शन नहीं और आप एक रेगुलर ऑफिस या रेगुलर कॉलेज वाला मेकअप कर रही हैं तो आप इसको सिंपली अप्लाई कर सकते हैं। बारे में अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा, पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना। कोई क्वेश्चन कोई क्वेरी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। सो गाइस चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।